हेलो ऑल, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं indian economy के सेक्टर्स के बारे में। इंडियन इकोनॉमिक्स के जितने सारे सेक्टर्स हैं, सेक्टर्स का जो क्लासिफिकेशन किया गया है वो क्लासिफिकेशन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के बेस पे किया गया है। indian economy के सेक्टर्स को समझने से पहले हमको इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के बारे में समझना होगा। पूरे दिन में हम लोग बहुत सारे एक्टिविटीज़ करते हैं, जैसे ईटिंग, स्लीपिंग। तो ईटिंग और स्लीपिंग करने से हमें पैसे का अर्निंग नहीं होता है, लेकिन जब इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का बात आता है तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को बोलते हैं जब हम लोग कोई जॉब करते हैं और उस जॉब के बदले में हमको कोई पैसा मिले, या फिर मान लीजिए कि हम कोई Agriculture करते हैं और अपने एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट को मार्केट में सेल करते हैं और सेल करने के बाद हमें पैसा मिलता है, तो उसको हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटी बोलते हैं। तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ से क्लियर हो गया होगा कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ किसको बोलते हैं। इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ ऐसा काम जो काम करने से हमको पैसे का अर्निंग हो, उसे हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कहते हैं। जैसे सोने और खाने से हमें कोई भी पैसे का अर्निंग नहीं होता तो ये इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ नहीं है, लेकिन जॉब करने से और फ्रूट सेल करने से या फिर वेजिटेबल या फिर कोई भी फ्रूट ग्रेन Agriculture प्रोडक्ट को सेल करते हैं तो उसके बदले में हमें जो पैसा मिलता है वो हमारा इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होता है। लेकिन क्या कोई एक ही काम का दो एस्पेक्ट्स हो सकता है? कोई एक ही काम को हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के तौर पे ले सकते हैं और नहीं भी। मदर जो होती है हमारे लिए घर में खाना बनाती है, हमें फीड करने के लिए खाना बनाती है, और जब वो खाना बनाती है तो उनको इनके इसके बदले में कोई भी पैसा नहीं मिलता है। लेकिन अगर वही मेरी मॉम शेफ़ है और किसी वो होटल में काम करती है तो उनको होटल में वो खाना बनाने के लिए उनको पर्टिकुलर पैसा मिलता है। तो वो खाना बनाने का काम जो घर में कर रही थी तो कोई पैसा नहीं मिल रहा था, तो वो कोई इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में कंसीडर नहीं करेंगे। लेकिन वही जब होटल में वो काम करने के बाद जो पैसा अर्न करेंगी तो ये इकोनॉमिक एक्टिविटी में हम लोग कंसीडर करेंगे। तो एक ही काम का करने का अगर कोई पैसा देता है तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होगा, अगर पैसा नहीं देता है तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ नहीं होगा। अब सेक्टर्स, indian economy का जो मेजर सेक्टर्स है वो कितना है? तो तीन सेक्टर्स है, primary sector, secondary sector और tertiary sector. Primary sector में Agriculture, डेयरी, फिशिंग और फॉरेस्ट्री, मतलब जितना सारा नेचुरल थिंग्स है ये सारा नेचुरल थिंग्स को कंसीडर करते हैं primary sector में। वहीं secondary sector में मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री को रिलेट करते हैं हम लोग, जिसमें बिस्किट, जैसे बिस्किट को बनाया जाता है फैक्ट्री में, या फिर जैसे कार को बनाया जाता है एक इंडस्ट्री में, चेयर को एक पर्टिकुलर प्लेस में बनाया जाता है, शर्ट को या फिर टी शर्ट को हम लोग कहीं भी कपड़ा है, कपड़ा जो कॉटन से बनता है उसको कहीं ना कहीं हम लोग फैक्ट्री में बनवाते हैं। वहीं जब tertiary sector का बात आता है तो ये कम्प्लीटली सर्विस सेक्टर है, ये primary, secondary और secondary sector को डेवलप करने के काम में आता है। उदाहरण के तौर पे बात करें तो रेलवे है, रेलवे में हम क्या करते हैं, कुछ पैसा देते हैं और पैसा देने के बदले में रेलवे हमें एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाता है, वो हमें सर्विस देने का काम कर रहा है, ना कि रेलवे हमारा है। लाइक डॉक्टर जो होते हैं, डॉक्टर वो हमें कुछ सामान सेल नहीं करते हैं, फिर भी हम उसको पैसा देते हैं क्योंकि डॉक्टर हमें डायग्नोस करते हैं, डॉक्टर हमें हमारे बीमारियों का इलाज करते हैं और इनके बदले में उन, उनको हम पैसा देते हैं जो कि उनका सर्विस होता है। उसी तरह से टीचर, टीचर हमें एजुकेशन देते हैं, वो हमें कोई सामान को, गुड्स को सेल नहीं करते हैं, हमें सर्विस देने का काम करते हैं और अपने सर्विस का चार्ज लेते हैं। Primary sector completely raw material पे डिपेंड होता है, मतलब Agriculture थिंग्स पे डिपेंड होता है। वहीं secondary sector completely manufacturing industries होता है, जिसमें फैक्ट्रीज और इंडस्ट्री के ऊपर डिपेंड होता है, और tertiary sector completely service sector के ऊपर डिपेंड होता है। अब किस तरह से ये तीनों एक दूसरे से इंटर रिलेट है इसको समझते हैं। Primary sector में मान लीजिए Agriculture होता है तो वीट होता है, इस वीट से हम लोग बिस्किट बनाते हैं। कहाँ पे? वीट से वीट को ले जाके एक इंडस्ट्री में या फिर एक फैक्ट्री में लेके जाते हैं, वहाँ पे हम लोग बिस्किट बनाने का काम करते हैं। ठीक उसी तरह एक स्टील है, स्टील को हम लोग फैक्ट्री में भेजते हैं और फैक्ट्री में उससे हम लोग स्टील से कार बना लेते हैं। और इसके बाद ये कार बनने के बाद या बिस्किट बनने के बाद ये पर्टिकुलर एक शॉप में जाएगा। डॉक्टर की अगर बात करें हम तो डॉक्टर जो होता है हमारा, जैसे कि मैं पहले ही बता चुका हूँ, डॉक्टर अपना सर्विस को सेल करते हैं और उसके बदले में पैसे लेते हैं। टीचर अपने सर्विस को सेल करते हैं, उसके बदले में पैसे लेते हैं। Primary sector, why primary sector? इसको Primary sector क्यों कहते हैं? क्योंकि Primary sector इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि इसका ही प्रोडक्ट को हम लोग आगे secondary sector में या फैक्ट्री में सेंड करते हैं और वो उसको फिनिश गुड्स में, इस रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करता है। जैसे ये वीट है, ये वीट को हम लोग फैक्ट्री में भेजते हैं तो ये बिस्किट बन जाता है, फिर इस बिस्किट को हम लोग ग्रॉसरी शॉप में भेज देते हैं सेल करने के लिए। Secondary sector है, ये secondary sector completely raw material जो वीट है या फिर कोई भी फूड ग्रेन्स है या फिर एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स है, उसको कन्वर्ट कर देता है फिनिश गुड्स में। इसमें जो एक्टिविटीज़ होता है वो सारा एक्टिविटी या तो फैक्ट्री या तो इंडस्ट्री में परफॉर्म होता है। जैसे ये स्टील है, अब स्टील को हम लोग फैक्ट्री में सेंड करते हैं और उसको हम लोग एक फिनिश गुड्स मतलब कार में कन्वर्ट कर देते हैं। ठीक उसी तरह मान लीजिए कॉटन होता है, कपास होता है, उसको फैक्ट्री में हम लोग प्रोसेसिंग करके और एक फिनिश गुड्स में कन्वर्ट कर देते हैं जो कि शर्ट और टी शर्ट होता है। वहीं tertiary sector का अगर बात किया जाए तो tertiary sector में हमेशा ये primary sector और secondary sector का डेवलपमेंट का काम करेगा। इसका जो मेनली फोकस होता है वो सर्विस देने का होता है, ना कि गुड्स को प्रोडक्शन करने का। मान लीजिए कि एक वीट है, फील्ड में वीट है, इस वीट को हमें ट्रक के थ्रू कहाँ पे पहुँचाना पड़ता है? फैक्ट्री में। तो ये जो फैक्ट्री में वीट को पहुँचाने का काम कौन करेगा? ट्रक। और तो ट्रक का जो एक्सपेंसेस होगा उस एक्सपेंसेस को ही हम लोग सर्विस सेक्टर में काउंट करेंगे। Tertiary sector में डॉक्टर्स हो गए, टीचर्स हो गए, और एक और एग्जांपल ले लेते हैं हेयर सैलून। हम लोग कभी भी हेयर सैलून में आते हैं तो वो हमें कुछ सामान सेल नहीं करता है, बल्कि हमारे हेयर का कटिंग करता है और उसके बदले में हम उसको पैसा पेमेंट करते हैं या फिर पैसा देते हैं। तो वो हमें सर्विस देता है और उसके बदले में वो हमसे पैसा लेता है। वर्किंग कंडीशन के हिसाब से और भी दो सेक्टर्स होता है, organised sector and unorganised sector. Organised sector में मेनली ऐसा सारा एक्टिविटीज़ को कैलकुलेट करते हो जो ऑर्गेनाइज्ड वे में हो, वहीं पे अनऑर्गेनाइज्ड जो सेक्टर है उसमें ऐसा एक्टिविटीज़ को कैलकुलेट करते हो जो अनऑर्गेनाइज्ड वे में हो। अब इसको हम लोग ब्रीफली समझते हैं।
अब हम लोग बात करते हैं ऑर्गेनाइज सेक्टर के बारे में। तो ऑर्गेनाइज सेक्टर में जो एम्प्लॉयमेंट होता है, एम्प्लॉयमेंट का टर्म फिक्स्ड होता है और रेगुलर होता है। यहाँ पे एम्प्लॉय को एकदम श्योरिटी है, काम मिलेगा ही मिलेगा। इसमें जो भी सारे कंपनीज होते हैं, तो गवर्नमेंट होते हैं और नॉन गवर्नमेंट, और जो नॉन गवर्नमेंट कंपनीज भी होते हैं वो भी गवर्नमेंट के अंदर में रजिस्टर होते हैं और गवर्नमेंट के सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो कर, करते हैं ऑर्गेनाइज सेक्टर। जैसे कि फैक्ट्रीज एक्ट हो गया, मिनिमम वेजेस एक्ट हो गया, payment of the gratuity act, gratuity act मिलतेगा, इस्टेब्लिशमेंट एक्ट, ये सारा एक्ट्स को ये कंपनीज फॉलो करते हैं। इसमें जो जॉब का वर्किंग आवर होता है वो फिक्स होता है। अगर आप वर्किंग आवर से ज़्यादा अगर काम करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा पेमेंट भी मिलता है। इसमें जो जॉब का सिक्योरिटी होता है वो हंड्रेड परसेंट होता है। ऑर्गेनाइज सेक्टर में और भी बहुत सारे बेनिफिट्स मिलता है, जैसे कि मान लीजिए हमें सिक लीव लेना हुआ या फिर अगर मुझे कुछ हॉलीडे पीरियड जो होता है तो उसका भी हमें सैलरी मिलता है। प्लस यहाँ पे हमें प्रोविडेंट फंड, ग्रेचुटी या फिर रिटायरमेंट जैसी चीज़ें भी हमें मिलता है। पीपल गेट्स मेडिकल फैसिलिटी, और हमें मेडिकल फैसिलिटी भी दिया जाता है। फैक्ट्री का जो मैनेजर होता है ये हमेशा इस इन बातों को इंश्योर रखता है कि जो वर्किंग एनवायरनमेंट है वहाँ सब कुछ सेफ है या नहीं, तो हमारे सेफ्टी का भी इसमें काफ़ी ख्याल रखा जाता है। अब ऑर्गेनाइज सेक्टर जो है वो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हो सकते हैं, रजिस्टर्ड इंडस्ट्रियल वर्कर्स हो सकते हैं, आंगनबाड़ी वर्कर्स हो सकते हैं, विलेज हेल्थ वर्कर्स हो सकते हैं। अनऑर्गेनाइज सेक्टर का अगर बात किया जाए तो अनऑर्गेनाइज सेक्टर बहुत ही छोटा सा यूनिट होता है जिस जिसके ऊपर में गवर्नमेंट का कोई भी कंट्रोल नहीं होता है, क्योंकि ये गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो नहीं करता है। गवर्नमेंट के अंदर ये कंपनीज या फिर ये शॉप या फिर ये कोई भी जो चीज़ होते हैं ये रजिस्टर्ड नहीं होते हैं। इसमें जो जॉब होता है वो काफ़ी लो पेड जॉब होता है और वो रेगुलर भी नहीं होता, वो सीजनल भी हो सकता है या फिर वो मार्केट इन्फ्लुएंस पे भी डिपेंड कर सकता है। इसमें जो एम्प्लॉयर होता है वो उनका कोई भी सिक्योरिटी नहीं होता है। अगर वो कभी भी हॉलीडे करते हैं या फिर लीव लेते हैं या फिर उन कभी बीमार पड़ जाते हैं तो उनके, उनका जो छुट्टी का दिन है उसके बदले में उनको पैसा अर्निंग नहीं कर सकते। जैसे एग्जांपल के तौर पर लेते हैं एक शॉपकीपर, एक दुकानदार है जो जिनका दुकान है और वो किसी कारण से अगर वो मान लीजिए बीमार है और दो दिन अपने दुकान को खोलता नहीं है तो दो दिन उसका इनकम नहीं होगा। अगर कोई भी लेबर है जो अगर काम, जिसको वेजेस पे अगर वो काम करता है, काम करने के लिए अगर वो ना जाए तो उस दिन का वेजेस उसको नहीं मिलेगा। तो ये सारे जो एग्जाम्पल्स हैं ये अनऑर्गेनाइज सेक्टर का एग्जाम्पल्स हैं। ओनरशिप के बेसिस पे और भी इकोनॉमिक के दो सेक्टर्स हैं, public sector और private sector. Public sector में जो भी कंपनी होता है वो कंपनी का सारा एसेट्स गवर्नमेंट का होता है और ये जो सर्विस देने का काम करता है ये गवर्नमेंट करती है, जैसे कि रेलवे हो गया या फिर पोस्ट ऑफिस हो गया। इसका जो मेन पर्पज होता है वो सिर्फ प्रॉफिट अर्न करना नहीं होता है, बल्कि सोशल और पब्लिक वेलफेयर करना भी होता है। वहीं अगर private sector का बात किया जाए तो private sector में जो ओनरशिप होता है सारा ओनरशिप एसेट्स का ओनरशिप एक प्राइवेट इंडिविजुअल के हाथ में होता है और एक प्राइवेट कंपनी के हाथ में होता है। जैसे उदाहरण के तौर पर टाटा स्टील के बारे में बात कर लेते हैं, रिलायंस इंडस्ट्री के बारे में बात कर लेते हैं, ये सारे प्राइवेट कंपनीज है जिसका मेन मोटिव, प्राइवेट कंपनीज का मेन मोटिव होता है प्रॉफिट को, मैक्सिमम प्रॉफिट को अर्न करना। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। थैंक यू, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।